कि यहाँ पे हम फ्रंट पार्ट की cutting करेंगे। तो सबसे पहले देखिए अस्तर को इस तरीके से दोनों पार्ट बराबर करेंगे आगे से। ये ओपन साइड है तो फ्रंट पार्ट की cutting आप ओपन साइड से भी कर सकते हो, क्योंकि इसके अंदर आगे हम इसको खुला रखते हैं और हुकाई लगाते हैं इसके अंदर, तो इसमें हम ओपन साइड से ही कट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हाफ इंच पे मार्किंग करते हुए मैं एक्स्ट्रा कपड़ा लूँगी हाई हुक की पट्टी के लिए, ठीक है। मैंने हाफ इंच हाई हुक की पट्टी के लिए एक्स्ट्रा ले लिया है और अब हम यहाँ पे इस पे मार्किंग करेंगे। तो सबसे पहले बैक पार्ट को रख लेते हैं इस तरीके से और नीचे से ये जो हमने साइड से हाफ इंच लिया है हाई हुक की पट्टी के लिए, इसको छोड़ते हुए हम इसके ऊपर रखेंगे। और यहाँ से देखिए इसकी हम एज it is marking करेंगे। सबसे पहले इसकी एज it is marking है वो कर ली है बैक पार्ट की। और अब देखिए हम इस फ्रंट पार्ट बना रहे हैं तो इसको बड़ा रखना है, इसके अंदर हमें बेल्ट भी जॉइंट करना है, तो इसलिए यहाँ पे नीचे से हम लेंगे वन इंच एक्स्ट्रा, ठीक है। तो यहाँ से हम नीचे से थोड़ा वन इंच एक्स्ट्रा और लेंगे, नीचे से यहाँ पे वन इंच एक्स्ट्रा लेंगे। देखिए यहाँ पे नीचे मैंने वन इंच एक्स्ट्रा ले लिया है और इसको मिला देंगे इस तरीके से। तो देखिए यहाँ पे फ्रंट पार्ट की जो लेंथ है वो आ चुकी है। और अभी देखिए साइड में हम इसमें एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे पहले, क्योंकि हम इसके अंदर टक्स भी डालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से ऊपर से हमें लेना है हाफ इंच और नीचे से हम यहाँ पे लेंगे वन इंच। तो इतना मार्जिन हम एक्स्ट्रा और ऐड करेंगे। तो ये हो गया फ्रंट पार्ट का। तो यहाँ पे देखिए मैंने फ्रंट पार्ट का मार्किंग है वो कर ली है। तो अब हम सबसे पहले देखिए इसके अंदर टक्स भी डालेंगे और फ्रंट पार्ट का जो मार्किंग है वो कैसे करेंगे, गोलाई भी देंगे, बेल्ट की भी cutting करेंगे, नेक की भी cutting करेंगे। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम इसके अंदर गोलाई ही देते हैं। तो यहाँ से हम इसमें शोल्डर का नाप लेते हैं।
देखिए यहाँ पे शोल्डर का नाप लेंगे तो हाफ इंच जो हाइयू की पट्टी के लिए एक्स्ट्रा मार्जिन लिया था उसे छोड़ते हुए यहाँ पे शोल्डर लेंगे साढ़े पाँच इंच। तो शोल्डर साढ़े पाँच इंच यहाँ पे आ रहे हैं। यहाँ से हम आर्मोल का नाप लेंगे तो इस तरीके से आर्मोल लिए थे सिक्स इंच और इस तरीके से हम इसको शोल्डर से मिलाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से भी हम नाप सकते हैं, ये देखिए यहाँ पे साढ़े पाँच इंच आ रहा है। यहाँ से अब हम फ्रंट पार्ट के अंदर गोलाई देंगे तो कितना हमें यहाँ पे गोलाई देना है ताकि जब हम हमारा फ्रंट पार्ट के अंदर है वो फ्रंट पार्ट के अंदर गोलाई देनी है तो गोलाई हम यहाँ पे एक इंच के देंगे, ठीक है। तो ये हाफ इंच का जो एक्स्ट्रा कपड़ा है वो हमें कट करना होगा और ये गोलाई देनी बहुत ज़रूरी होती है, ठीक है। यहाँ पे हम हाफ इंच की cutting करेंगे इस तरीके से, क्योंकि बैक पार्ट में देखिए यहाँ पे हमने डेढ़ इंच की गोलाई दी थी टोटल और फ्रंट पार्ट के अंदर हमें एक इंच की गोलाई देनी होती है। तो यहाँ पे देखिए फ्रंट पार्ट के अंदर हमें एक इंच की गोलाई देनी है, वो यहाँ पे एकदम परफेक्ट आ चुकी है, ठीक है। और अब हम यहाँ पे डालेंगे फ्रंट पार्ट का नाप लेंगे, टक्स डालेंगे। तो देखिए सबसे पहले फ्रंट पार्ट का नाप लेते हैं तो इंच टेप को इस तरीके से रखेंगे और फ्रंट पार्ट का जो आ रहा था मार्जिन वो आ रहा था बारह इंच, ठीक है। देखिए हम फ्रंट पार्ट का नाप लेंगे तो साढ़े बारह इंच पे हम इस तरीके से मार्किंग करेंगे और यहाँ से हम बेल्ट के लिए मार्किंग करेंगे। तो बेल्ट के लिए आप इस तरीके से मार्किंग कर सकते हो। देखिए ये जो हमारा मार्किंग है वो चार इंच पे आ रहा है, ठीक है। आप देख सकते हो यहाँ पे ये जो मार्किंग है वो चार इंच पे आ रहा है। तो आपको जो बेल्ट बना रहे हो तो आपको थोड़ा सा एक इंच बढ़ा के लेना है यहाँ से ऊपर। तो यहाँ पे हम पाँच इंच पे मार्किंग करेंगे और यहाँ से चार इंच आ रहा है बेल्ट का, ठीक है। और पीछे भी हम करेंगे चार इंच पे मार्किंग, यहाँ से पीछे भी चार इंच पे करेंगे मार्किंग। इस तरीके से हल्का सा राउंड शेप देंगे बेल्ट के अंदर।
तो यहाँ पे देखिए ये बेल्ट का मार्किंग हो चुकी है, फ्रंट पार्ट भी हमारा कट हो चुका है, ऊपर से इसकी लेंथ हमने ले ली है कितनी रखनी है। और अब देखिए यहाँ पे हम नेक में गोलाई देंगे। तो बैक पार्ट के अंदर सवा दो इंच लिया था, तो फ्रंट पार्ट के अंदर नेक की जो चौड़ाई वो सवा दो इंच लेंगे। हाफ इंच का ये जो मार्जिन है वो मैंने छोड़ दिया है, जितना भी मैंने मार्जिन लिया है ये हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए किया है, ठीक है। इस बात को आपको ध्यान रखना है। सवा दो इंच पे मार्किंग करने के बाद में यहाँ पे हमें लेनी है इसकी लेंथ की, नेक की लेंथ कितनी रखनी है। तो नेक है वो फ्रंट पार्ट का आ रहा था सिक्स इंच, आप अपने अकॉर्डिंग लीजिएगा जितना नेक डीप रखना चाहते हो उस अकॉर्डिंग। यहाँ से इसकी चौड़ाई लेंगे तीन इंच और इसको मिलाएंगे इस तरीके से इस पर। यहाँ पे देखिए अब हम इसमें गोलाई देंगे। तो नेक में हम राउंड शेप देंगे तो सवा एक इंच की यहाँ पे गोलाई देंगे, क्योंकि यहाँ पे हमने विड्थ थोड़ी ज़्यादा रखी है, नीचे विड्थ हमने तीन इंच रखी है, तो इसलिए यहाँ पे थोड़ी जो गोलाई है वो हम ज़्यादा देंगे, डेढ़ इंच तक की गोलाई देंगे। इस तरीके से गोलाई देंगे। और यहाँ पे देखिए मेरा जो मार्किंग है फ्रंट पार्ट की वो हो चुकी है। और टक्स डालेंगे सबसे पहले, तो टक्स बचे हैं इसके अंदर, तो इंच टेप इस तरीके से रखेंगे। और ये है छः इंच, यहाँ पे देखिए इंच टेप में छः इंच आ रहा है, तो इसका हम करेंगे आधा, ठीक है। तो आधे टक्स पे यहाँ पे मार्किंग करेंगे, तो तीन इंच पे इस तरीके से मार्किंग करेंगे यहाँ पे। और टक्स की लेंथ रखेंगे हम सिर्फ ढाई इंच, हाफ इंच छोड़ते हुए टक्स पे मार्किंग करना है ढाई इंच पे, ठीक है। और यहाँ से हम लेंगे इसकी चौड़ाई, तो इसकी चौड़ाई रखेंगे हम साढ़े तीन इंच, यहाँ से लेंगे हम दो इंच, इनके बीच में देखिए सवा दो इंच का गैप आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे भी हम सवा दो इंच तक मार्किंग करेंगे इस तरीके से और इसको हम पीछे की तरफ मिलाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम मार्किंग कर लेते हैं डेढ़ इंच पे। आप चाहे तो डेढ़ इंच पे मार्किंग कर सकते हो यहाँ पे, और इसको हम पीछे की तरफ मिलाएंगे इस तरीके से, ठीक है। अभी यहाँ पे आर्मोल की तरफ गोलाई देनी है, तो आर्मोल की तरफ आप गोलाई दे तो सेंटर में देना है आपको, ठीक है। तो यहाँ से भी आप नाप सकते हो कि टोटल आर्मोल पे आपको गोलाई देनी है। तो टोटल जो आर्मोल है वो आ रहा है यहाँ पे साढ़े ग्यारह इंच पे। तो यहाँ पे हमें सेंटर पे इस तरीके से आर्मोल में गोलाई देनी है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे एक राउंड शेप बन रहा है टक्स का। यहाँ पे मैंने पूरे फ्रंट पार्ट को आपको cutting बता दिया है किस तरीके से करना है, नाप कैसे लेना है, ठीक है। अब हमें इसमें कोई भी एक्स्ट्रा मार्जिन ऐड नहीं करना पड़ेगा, ये सबसे सरल तरीका है। और आगे हम स्लीव्स की cutting करेंगे तो सबसे पहले हम इसको कट लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमारा फ्रंट पार्ट है वो कंप्लीट हो चुका है, तो अब इसकी cutting करेंगे हम। तो ये कुछ टिप्स है जो आपको ध्यान रखने हैं, ठीक है, ब्लाउज़ के नाप लेते वक्त और cutting करते वक्त, तभी आपका ब्लाउज़ परफेक्ट बनता है। तो इस तरीके से cutting करेंगे। यहाँ पे भी इसकी cutting करेंगे। सकती हूँ मैंने आपको फ्रंट पार्ट बता दिया है कैसे कट करना है, बेल्ट भी कट हो चुका है। तो आगे हम स्लीव्स कट करते हैं। कि फ्रेंड्स यहाँ पे हम स्लीव्स कट करेंगे तो ये जो कपड़ा है वो इस तरीके से डबल है और स्लीव्स कट करने के लिए यहाँ पे इसको हमें चौबल कपड़ा लेना होगा, मतलब दो बार डबल करना होगा कपड़े को, ठीक है। तो इससे क्या होगा, दोनों स्लीव्स साथ में कट हो जाएगी हमारी। और स्लीव्स की जो लेंथ है वो मुझे थोड़ी बढ़ानी है, जितनी ब्लाउज़ में थी उतनी नहीं रखनी है। तो यहाँ पे हम स्लीव्स की लेंथ रखेंगे तो साढ़े दस इंच यहाँ पे हम स्लीव्स की लेंथ रख रहे हैं, ठीक है। तो ब्लाउज़ के मेज़रमेंट के अनुसार स्लीव्स की जो लेंथ है वो आ रही थी सिक्स इंच।
साढ़े दस लेंथ रखनी है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे जब हम बैक पार्ट में स्लीव्स की cutting कर रहे हो तो यहाँ पे सबसे पहले हम इसका नाप लेते हैं, ठीक है, क्योंकि इसकी मेज़रमेंट के अनुसार हमें स्लीव्स बनानी होती है ब्लाउज़ के अकॉर्डिंग। तो कैसे कट करें, तो सबसे पहले हम इसका नाप लेंगे इंच टेप से कि इंच टेप के आर्मोल में कितनी स्लीव्स आ रही है, आर्मोल कितना आ रहा है। तो यहाँ पे देखिए आर्मोल आ रहा है साढ़े दस इंच। तो अब हमें स्लीव्स कट करेंगे साढ़े दस इंच तक की। मैंने इसको इस तरीके से, ये डबल है, ठीक है, और इसके मैंने चार लेयर कर लिए हैं कपड़े के। तो स्लीव्स कट करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पे इसकी लेंथ रखेंगे हम साढ़े दस इंच, ठीक है, और इसकी जो चौड़ाई है वो भी हम साढ़े दस इंच ही रखेंगे क्योंकि आर्मोल हमारा साढ़े दस इंच आ रहा था। स्लीव्स कट करेंगे। सबसे पहले हम इसकी लेंथ लेते हैं, तो लेंथ मैं इसकी बढ़ाकर ही ले रही हूँ साढ़े दस इंच, और इसकी हम लेंगे चौड़ाई आर्मोल का नाप। तो आर्मोल साढ़े दस इंच तक आ रहा था, तो थोड़ा सा हमें इसमें कपड़ा ऐड करना पड़ेगा, तो ये पूरा है इसके अंदर। अब इसका बॉक्स बनाएंगे हम एक, ठीक है। तो इस तरीके से ऊपर से हम इसको बराबर कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे अब हम स्लीव्स को डाउन करेंगे, तो ये बड़ी स्लीव्स बना रहे हैं, तो देखिए इसको हम करेंगे तीन इंच पे डाउन, ठीक है। इस तरीके से तीन इंच पे इसको डाउन करेंगे। और अगर आप छोटी स्लीव्स बना रहे हो जैसे चार, पाँच या छः इंच तक की, तो आप इसको ढाई इंच पे डाउन कर सकते हो, ठीक है, यहाँ से। तो देखिए अभी हम इसको बड़ी बना रहे हैं तो इसकी तीन इंच पे हम इसको डाउन करेंगे। तो इस तरीके से एक तिरछी लाइन ड्रॉ करेंगे और लाइन ड्रॉ करते हुए यहाँ पे हम हल्का हल्का शेप देंगे इस तरीके से स्लीव्स में। तो गोलाई देंगे इस तरीके से, ठीक है। तिरछी लाइन ड्रॉ करने के बाद आप इस तरीके से गोलाई दे सकते हो। और यहाँ से हम नीचे लेंगे स्लीव्स राउंड, तो स्लीव्स राउंड आ रहा था छः इंच, तो छः इंच पे मार्किंग करेंगे, दो इंच का मार्जिन लेंगे और इस तरीके से हम इसको यहाँ से मिला देंगे। तो देखिए यहाँ पे स्लीव्स का शेप है वो आ चुका है। इसकी हम cutting कर लेंगे, cutting करेंगे।
तो देखिए हमने स्लीव्स है वो बना ली है। ये हमारी स्लीव्स बन चुकी है, स्लीव्स का शेप भी आ चुका है। इसमें हम गोलाई देंगे तो यहाँ पे देखिए इसको हम इस तरीके से ओपन करके रख लेंगे स्लीव्स को, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अब हम इसमें गोलाई देंगे इस तरीके से। तो सबसे पहले हम इसको सेंटर पे हम मार्किंग करेंगे इसमें, और यहाँ से हमें लेना है डेढ़ इंच, और पीछे से हमें यहाँ पे लेना है, पीछे से लेंगे दो इंच, ढाई इंच तक ले सकते हैं हम यहाँ पे, ठीक है। और बीच में से लेंगे हम हाफ इंच, और इस तरीके से यहाँ पे इन तीनों को मिलाएंगे, हल्का सा शेप देंगे। और अब हम यहाँ पे गोलाई देंगे इसमें। तो देखिए यहाँ पे गोलाई आ चुकी है। ये गोलाई कट करना ज़रूरी होता है ताकि आर्मोल के अंदर हमारे कोई क्रस वगैरह नहीं आता है। ये जो प्लेट सी बन जाती है, सल वगैरह आ जाती है बाजू के अंदर, वो बिल्कुल नहीं आती है। तो यहाँ पे देखिए हमारी जो स्लीव्स वो कट हो चुकी है। और यहाँ पे देखिए मैंने इसको मेन फैब्रिक के ऊपर भी कट कर लिया है। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करें, आगे इसकी सिलाई भी करेंगे। तो मिलते हैं हम अपने इसके नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।